नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के हिस्ट्री यानी कि इतिहास से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन नई शिक्षा नीति पे तो आधारित है और सेमेस्टर प्रणाली पर भी आधारित है, जो इस बार नया नियम लागू हुआ है, यानी कि 2022 के लिए जिन भी छात्रों के पेपर है उनके लिए महत्वपूर्ण है क्वेश्चन। ठीक है, बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम आपको बताएंगे, जो कि आप सभी को मालूम है कि इस बार आप सभी के जो एग्जाम होंगे वो एग्जाम का पैटर्न होगा, यानी क्वेश्चन पेपर का जो पैटर्न होगा वो सब्जेक्टिव बेस का होगा। हालांकि कोई कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं ऑब्जेक्टिव हो पाँच से दस और सारे लिखित पेपर होने वाला है। तो इस तरह के क्वेश्चन आएंगे जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय। तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैंने छांट के पूरे फिल्टर करके रखे हैं, ध्यान से समझेंगे तो आपको पूरी मदद मिलेगी एग्जाम में, कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। लिखा है पहला क्वेश्चन कि सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ तक था। तो आंसर में आप लोगों को क्या लिखना है, जो कि मैं यहाँ पर लिख लिया हूँ और आप लोगों को समझाने का भी प्रयास करूंगा जिससे आप लोगों को आसानी से समझ में आए। ठीक है, लिखा है कि हड़प्पा संस्कृति का केंद्र स्थल पंजाब और सिंध में मुख्यतः सिंध घाटी में था। यही ध्यान दीजिएगा, हड़प्पा संस्कृति का केंद्र स्थल पंजाब और सिंध में मुख्यतः सिंध घाटी में था। यहीं से इसका विस्तार दक्षिणी और पूर्व की ओर हुआ। इस प्रकार हड़प्पा संस्कृति के अंतर्गत पंजाब, सिंध का, ठीक है, बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सीमांत भाग भी सम्मिलित थे। सिंधु सभ्यता का विस्तार उत्तर में जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा के मुहाने तक और पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरान समुद्र तट से लेकर उत्तर पूर्व में मेरठ तक था। यह समूचा क्षेत्र त्रिभुज के आकार का है। इसका पूरा क्षेत्रफल लगभग दो लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर यानी केमी है। ठीक है, अतः यह क्षेत्र पाकिस्तान से बड़ा तो है ही, ठीक है, पाकिस्तान से तो बड़ा तो है ही, प्राचीन मिल, ठीक है, मिल्स और मोटर मेसोपोटामिया से भी बड़ा है। ईसा पूर्व तीसरा और दूसरी, ठीक है, शताब्दी, ठीक है, शताब्दी में संसार में किसी भी संस्कृति का क्षेत्र हड़प्पा संस्कृति क्षेत्र से बड़ा नहीं था। तो ये रहा सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ तक था, ये मैंने आप लोगों को बताया कि किस कहाँ से कहाँ तक था और ये जो कितने वर्ग मीटर तक फैला था, यानी इसका जो एरिया था वो कितना था, ये भी आप लोगों को क्षेत्रफल मैंने बता दिया। और किससे कितना बड़ा था ये एरिया, पाकिस्तान से तो बड़ा ही ही था। और साथ साथ में ये भी कहा गया है कि संसार में किसी भी संस्कृत का क्षेत्र हड़प्पा संस्कृत क्षेत्र से बड़ा नहीं था, ये भी ध्यान रखिएगा। तो मैं आपको बता दूं, क्वेश्चन और आंसर दो से तीन चार बार आप लोग पढ़ेंगे, समझेंगे, तभी आप लोगों को आएगा। एक बार से मैं, मेरे बताने से आपको एक बार पढ़ने से फिर से नहीं आएगा। तो एक से कम से कम दो से तीन बार वीडियो को देख लीजिएगा या क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, तभी आपको पूरे क्वेश्चन आसानी समझ में आ जाएंगे। मेन मेन पॉइंट मैंने आपको बता दिया कि कितने एरिया में फैला हुआ है और सबसे बड़ा क्षेत्रफल है संस्कृत में, ठीक है। हड़प्पा संस्कृत के क्षेत्र में सबसे बड़ा है, इससे बड़ा कोई नहीं है। और कहाँ से कहाँ तक फैला था और कितने वर्ग मीटर में फैला था, यही मेन पॉइंट था, ये ध्यान रखिएगा बस, ठीक है। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सिंधु घाटी की सभ्यता, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, सिंधु घाटी की सभ्यता किस प्रकार की थी। तो समझते हैं सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी वो किस प्रकार की थी, इसके बारे में कुछ समझते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, कुछ वर्ड टाइप करने में या फिर मेरे बोलने में मिस्टेक हो सकते हैं, तो उसे आप लोग अपने हिसाब से समझ लीजिएगा, गलती से निकल जाता है तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग समझ लीजिएगा कि सर गलत नहीं बोल रहे हैं, बोल रहे हैं पर वो मिस्टेक हो गई, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं किस प्रकार की थी। लिखा है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार रिपीटेड है क्वेश्चन। लिखा है कि सिंधु घाटी की सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता भारतीय उपमहाद्वीप में प्रथम नागरीकरण का प्रतिनिधित्व, ठीक है, प्रतिनिधित्व करती है। जनसंख्या का घनत्व, आर्थिक गतिविधि, तकनीकी प्रगति, उन्नत व्यापार एवं वाणिज्य तथा नगरों का ठीक है, नगरों का व्यवस्थित रूप में होना आदि शहरीकरण की विशेषताएं हैं जो हड़प्पा सभ्यता में उपस्थित थी। हड़प्पाई नगर जाल की तरह व्यवस्थित थे जो ग्रिड प्रणाली पर आधारित था। ध्यान दीजिएगा, हड़प्पाई नगर जाल की तरह व्यवस्थित थे जो ग्रिड प्रणाली पर आधारित था। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल आदि स्थल शहरीकरण का महत्वपूर्ण उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। और लिखा है कि प्रत्येक नगर दो भागों में वर्गीकृत था, जिसमें प्रथम पश्चिमी टीला एवं द्वितीय पूर्वी टीला था। पश्चिमी टीले में अपेक्षाकृत ऊंचे एवं छोटे होते थे। इन टीलों पर किले या दुर्ग उपस्थित थे। पूर्वी टीले से शहर का साक्ष्य मिला है जो अपेक्षाकृत बड़ा था। ध्यान दीजिएगा, जो अपेक्षाकृत बड़ा था। पूर्वी टीले में व्यापारी, शिल्पकार, कारीगर एवं श्रमिक रहते थे। ध्यान दीजिएगा, समझ लीजिएगा इसी टाइम। और लिखा कि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो एवं कालीबंगा में नगर दुर्ग एवं प्राचीर युक्त निचला नगर अलग अलग स्थित थे। सिंधु सभ्यता के शहरों में मकान प्राय पक्की ईंटों से निर्मित थे। ध्यान दीजिएगा, सिंधु सभ्यता के शहरों में मकान प्राय पक्की ईंटों से निर्मित थे। कालीबाग, ठीक है, कालीबंग में पकी हुई ईंटों का प्रयोग केवल नालियों, कुएं एवं दहलीजों के निर्माण में किया जाता था। तो ये रहा कुल मिला के सिंधु घाटी की सभ्यता किस प्रकार थी और उसके बारे में संक्षिप्त वर्णन या फिर आप कह सकते हैं संक्षिप्त इसका परिचय, जो कि I hope आपको समझ में आ गया होगा। नहीं आया तो दो से तीन बार आप लोग कम से कम क्वेश्चन को और आंसर को पढ़ लीजिएगा, गारंटी के साथ कह सकता हूँ आ जाएगा आपकी समझ में, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्राचीन इतिहास, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में पुराणों का महत्व बताइए।
चलिए देखते हैं क्या लिखा है आंसर में। आंसर में लिखा है कि पुराण भारतीय साहित्य की अमर रचनाएँ हैं। पुराण का तात्पर्य प्राचीन होता है। डॉक्टर राजबली पांडे ने पुराणों को प्राचीन भारतीय इतिहास का विश्वकोश माना है। इसका अर्थ है पुराना आख्यान। पुराणों के वरेण्य विषय के बारे में कहा गया है कि, ठीक है, ये एक पंक्ति है जो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा सिर्फ, ठीक है। लिखा है सर्गश्च प्रतिसर्गश्च वंशो मनवंतराणि, ठीक है, मनवंतराणि चा वंशानुचरिताम चाय पुराणाम पंचलक्षणम। तो ये एक पंक्ति है जो इसका मतलब है अर्थात पुराणों के अंतर्गत सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, ठीक है, मनवंतर और वंशानुचरित का समावेश, ठीक है, समावेश है, समावेश है। और यही पुराणों के पंच लक्षण हैं जो कि प्रोफेसर बी एस पाठक के अनुसार वंश और वंशानुचरित, ठीक है, वंशानुचरित पुराण साहित्य के आवश्यक अंग बताए गए हैं। और पुराणों में विभिन्न शासन वंशों के वंश वृक्ष दिए गए हैं। पुराणों का रचना काल महाकाव्यों में गुप्त काल तक माना जाता है। पुराणों की संख्या, ध्यान दीजिएगा, पुराणों की संख्या 18 है जो विभिन्न विभिन्न समयों पर रचे गए हैं। तो ये रहा कुल मिला के प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों के रूप में पुराणों का क्या महत्व था उसके बारे में। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक दो तीन बार फिर से क्वेश्चन का आंसर पढ़ लीजिएगा, पूरी तरह आ जाएगा, मैं कह रहा हूँ फिर से, ठीक है। नेक्स्ट के क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वैदिक काल में क्या धार्मिक मान्यताएँ प्रचलित थी। चलिए पढ़ते हैं कि वैदिक काल में क्या धार्मिक मान्यताएँ प्रचलित थी। लिखा है उत्तर में कि ऋग्वेद में जिन देवताओं की पूजा अर्चना एवं स्तुतियाँ मिलती हैं वे प्राकृतिक तत्वों में निहित शक्तियों के प्रतीक हैं। ऋग्वैदिक कालीन ऋषि संसार में विभिन्न प्राकृतिक स्वभाव को देखकर प्रभावित हुए हैं व उनमें से नैसर्गिक शक्तियों का अनुभव करते हैं, करते थे। इन नैसर्गिक शक्तियों को ऋषियों ने देवताओं की उपलब्धि मानकर देवताओं के विषय में उत्पन्न विभिन्न भावों को वाक्यों के रूप में परिणत कर दिया। इन पवित्र वाक्यों के द्वारा देवताओं की आराधना की जाने लगी। इस प्रकार ऋग्वैदिक धर्म का जन्म हुआ। तत्कालीन समाज में यह माना जाने लगा कि तेज, सख्त, ज्ञान व सत्य देवताओं के गुणों, ठीक है, देवताओं के गुण हैं तथा वे बुराइयों को समाप्त, यानी कि बुराइयों को, बुराई को समाप्त, प्राकृतिक के नियम को नियमित, पापी को दंड एवं सदाचारी को पुरस्कृत करे। तो ये रहा कुल मिला के धार्मिक की जो मान्यताएँ क्या थी और क्या-क्या प्रचलन था उसके बारे में संक्षिप्त इसका परिचय। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा फिलहाल, ठीक है, क्योंकि इतने स्मार्ट आप लोग हैं ही, फिलहाल भी में पढ़ रहे हैं तो ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं? तो उत्तर वैदिक सभ्यता क्या है इसके बारे में हम समझते हैं। लिखा है कि क्या लिखा है मेन पॉइंट आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। लिखा है कि ऋग्वैदिक, ठीक है, ऋग्वैदिक युग के पश्चात के काल को उत्तर वैदिक युग कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, ऋग्वैदिक, ठीक है, वैदिक युग के पश्चात के काल को उत्तर वैदिक युग कहते हैं। ऋग्वैदिक काल में सिर्फ ऋग्वेद की रचना की गई थी, किंतु उत्तर वैदिक काल में शेष तीन वेद, साम वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ब्रह्मांड ग्रंथों, उपनिषदों एवं आरण्यकों की रचना हुई है। इस युग में आर्य सभ्यता सैन्य सैन्य पूरब एवं दक्षिणी में फैली प्राचीन आर्यों का उत्तर पश्चिमी भारत अब, अब ठीक है, उत्तर पश्चिमी भारत अब अपेक्षित हो गया था तथा आर्य संस्कृति का केंद्र अब कुरुक्षेत्र बन गया था। उत्तर वैदिक, ध्यान दीजिएगा, उत्तर वैदिक काल में हिमालय से विंध्याचल के मध्य का संपूर्ण भाग आर्यों के प्रभाव, ठीक है, आर्यों के प्रभाव क्षेत्र में आ गया था। इस युग में आर्यों की सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक स्थिति में ऋग्वैदिक काल की तुलना में बहुत अंतर आ गया। तो कुल मिला के ये रहा उत्तर वैदिक सभ्यता से आपको क्या समझते हैं या फिर किसे कहते हैं उसके बारे में संक्षिप्त इसका परिचय या वर्णन या फिर इसका महत्व, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि महाकाव्य कालों की, ठीक है, लिखा है कि महाकाव्य काल की नैतिक दशा कैसी थी। पढ़ते हैं इसके बारे में। लिखा है कि महाकाव्य काल में, ध्यान दीजिएगा, महाकाव्य काल में नैतिक मूल्यों पर कितना बल दिया जाता था इसका पता हमें, ठीक है, तत्युगीन महाकाव्यों रामायण एवं महाभारत से चलता है। रामायण में आदर्श समाज की स्थापना हेतु व्यक्ति के पारस्परिक संबंधों में नैतिक मूल्यों की महत्ता पर विशेष बल दिया गया। उस समय सत्य आचरण एवं कर्तव्य पालन को अनिवार्य माना गया। भारत में, ठीक है, महाभारत में कर्म युग के सिद्धांत के पालन पर विशेष बल दिया गया। इस युग में कर्म को महत्व को, ठीक है, कर्म को महत्व को समाज में प्रमुख स्थान दिया गया। अतः स्पष्ट है कि इस काल में लोग आदर्शवादी थे। वे कर्तव्य का पालन हेतु तो अपने दायित्वों का दृढ़ता से निर्वाह करते थे। समाज में चारों वर्णों के कार्य बांटे गए थे, ठीक है, लोगों को किसी प्रकार का भय नहीं था। व्यक्ति के पद एवं गरिमा के अनुसार उसे दिया जाता था, ठीक है, उसके उचित सम्मान, ध्यान दीजिएगा, व्यक्ति के पद एवं गरिमा के अनुसार उसे उचित सम्मान दिया जाता था। इस प्रकार तत्कालीन समाज की नैतिक दशा उच्च थी। तो कुल मिला के ये रहा महाकाव्य काल की नैतिक दशा की क्या स्थिति थी या क्या दशा थी, कैसी थी, उसके बारे में संक्षिप्त वर्णन। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये भी क्वेश्चन। जितने भी मैंने सारे क्वेश्चन बताए हैं वो सारे टॉप लेवल के क्वेश्चन आपके एग्जाम में, इनमें से एक दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट ही आना, सिर्फ छः क्वेश्चनों में से आपको एक दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में, ये ध्यान दीजिए। हो सकता है क्वेश्चन का मतलब दूसरी तरह घुमा फिरा के हो, लेकिन क्वेश्चन इसमें से आएगा, ये गारंटी है। तो आंसर आप लोग याद रखेंगे, समझेंगे तो आपको मदद मिलेगी, ठीक है। आने वाले वीडियो में और भी क्वेश्चन हम आपको बताएंगे, इसलिए आप लोग कमेंट में अपनी कोई क्वेश्चन है, कुछ भी राय है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। ये Telegram का ये Telegram चैनल पे ये मैं पीडीएफ हो सकता हूँ डाल दूँ तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है।